दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आधार सुपरवाइज़र की पोस्ट के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है। आप घर बैठे अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी सारी स्टेट में अभी वैकेंसी आई है तो आप जल्दी से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को इस पेज पे आना है। इस पेज पे आने के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। या फिर आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं सी एस सी ग्रामीण नौकरी डॉट इन। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको डायरेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा आधार सुपरवाइज़र अप्लाई नाउ का, या फिर नीचे आ जाइए। यहाँ पे देखिए पूरा एक पैराग्राफ बना हुआ है, ठीक है। पूरा यहाँ पे फोटो वगैरह इन्होंने लगा रखा है आधार सुपरवाइज़र अप्लाई नाउ. तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है name of the post Aadhaar supervisor. इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए ten plus two pass and above with computer knowledge, ठीक है। इसके अलावा नीचे अदर टर्म एंड कंडीशन भी लिखी हुई है, आप इसे रीड कर सकते हैं। अब यहाँ पे पूरी लिस्ट दे रखी है स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ जहाँ वैकेंसी है। इसके अलावा आपको नीचे I have accepted term and condition पे टिक करना है। टिक करने के बाद आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे ईमेल आईडी एंटर करनी है और आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद सेंड पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा। ओ टी पी आने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने पूरा फॉर्म ओपन हो जाएगा जो आपको फिल करके अप्लाई करना है। सबसे ऊपर देखिए कॉन्टैक्ट डिटेल जो आपने अभी एंटर करी थी, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल फिल करनी है, जैसे आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, ठीक है। इसके बाद जेंडर, इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस, इसके बाद आपका फादर नेम, इसके बाद मदर नेम, ठीक है। सारे information as per PAN card, as per Aadhaar card होनी चाहिए। इसके बाद आपका करंट एड्रेस, ठीक है, house number, flat number, street with pin code, post office, district और स्टेट। जो भी आपका आधार कार्ड पे आपका प्रॉपर एड्रेस है वही आपको यहाँ पे फिल करना है। आपका करंट और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आप सेम है सब पे टिक कर दीजिए, अगर अलग अलग है तो आप यहाँ पे कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ठीक है, सिलेक्ट एजुकेशन पे क्लिक करना है आपको। आपने जो भी कर रखा है, twelfth, diploma, graduate, post graduate, PhD, PG diploma, fill करने के बाद नीचे जब आप देखेंगे do you have relevant work experience, ठीक है, अगर आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो आप उसका डाटा यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप नो पे क्लिक कर दीजिए। अब नीचे ऑप्शन आ रहा है फर्स्ट जॉब लोकेशन प्रेफरेंस, ठीक है, यानी कि आपको तीन जगह सिलेक्ट करनी पड़ेंगी जहाँ पे आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको फर्स्ट पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। सिलेक्ट स्टेट पे क्लिक करना है। इसमें जितनी भी स्टेट में वैकेंसी है सबकी सब आपके सामने आ जाएंगी। तो जिस स्टेट में आपको वैकेंसी दिख रही है और आपको अप्लाई करना है उस स्टेट के लिए, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट, इस पर क्लिक कर दीजिए।
आपने जो भी स्टेट सिलेक्ट करी है उसकी जो भी डिस्ट्रिक्ट होगी जहाँ पे वैकेंसी होगी पूरी की पूरी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो आपको जहाँ के लिए अप्लाई करना है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट जॉब लोकेशन प्रेफरेंस आपने कर दिया। इसके अलावा सेकंड जॉब, जॉब लोकेशन और थर्ड जॉब लोकेशन आप अपनी मर्जी से कस्टमाइज कर सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी वही होनी चाहिए जहाँ पे आप रहते हैं या फिर नियर बाय। ओके, इसके अलावा आपको तीन यहाँ पे कंफर्म भरनी ही पड़ती है। तो तीनों फिल करने के बाद नीचे आना है आपको। अब यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है U I D I certificate detail. ठीक है, आपके पास यू I D I का सर्टिफिकेट ज़रूर होना चाहिए, उसका नंबर होता है, वो नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। और इसके अलावा जो आपका सर्टिफिकेट होता है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। और नीचे देखिए अपलोड रिज्यूम, आपको यहाँ पे अपना रिज्यूम भी अपलोड करना पड़ेगा। ये दोनों ही डॉक्यूमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, तो आप लोग एक बार फिर से सुन लीजिए, U I D I certificate आपको यहाँ पे अपलोड भी करना है और सर्टिफिकेट का जो नंबर है वो भी यहाँ पे एंटर करना है। और इसके अलावा आपका जो रिज्यूम है वो भी आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। दोनों ही डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद नीचे आई हेरीफाई पे टिक करना है और इसके बाद रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा और आपको एलिजिबिलिटी के हिसाब से कांटेक्ट करा जाएगा। ठीक है ना, यानी कि जहाँ जहाँ वैकेंसी होती है एग्जाम के लिए आपको कॉल करा जाएगा या फिर इंटरव्यू के लिए भी कॉल करा जाएगा। ठीक है, तो आपको फॉर्म भरने के बाद कॉल का वेट करना है। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल इसी तरीके से आप आधार सुपरवाइज़र के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर किसी से भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपके पास U I D I certificate और एक रिज्यूम जरूर होना चाहिए, दोनों ही डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे। इसके बाद ही आप इसे रजिस्टर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मेक श्योर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी इस पोस्ट से रिलेटेड। बाकी इससे रिलेटेड कोई और क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.